बौद्ध धर्म के ग्रंथ महावंश में कहानी का जिक्र मिलता है। बात ये ईसा पूर्व छठी शताब्दी की है। कलिंग देश की एक राजकुमारी के दो बेटे हुए, लेकिन एक शेर उन्हें जंगल में कैद कर लेता है। राजकुमारी का बेटा सिंहबाहु बड़ा होकर शेर को मार डालता है। बाद में सिंहबाहु का एक बेटा पैदा होता है जिसका नाम रखा जाता है विजय। विजय सिंहपुर नाम के एक राज्य की नींव रखता है, लेकिन राज शुरू करने से पहले ही उसे देश निकाला दे दिया जाता है। विजय इसके बाद 700 लोगों की एक सेना बनाकर दक्षिण की तरफ जाता है और स्थानीय कबीलों को हराकर राजा बनता है। राजा बनने के बाद विजय अपने पिता से बाहु की उपाधि हासिल करते हैं। इसके बाद उनके वंशजों को सिंह नाम से जाना जाता है। बौद्ध ग्रंथों के अनुसार विजय जिस देश के राजा बने थे उसका नाम था श्रीलंका और उन्हीं के वंशज आगे जाकर सिंहल कहलाए। सिंहल, जैसा हम जानते हैं, श्रीलंका में रहने वाला सबसे बड़ा समुदाय है। श्रीलंका की लगभग 75% आबादी खुद को सिंहल कहती है और बौद्ध धर्म ग्रंथों के अनुसार इनका एक संबंध कलिंग से है। कलिंग का नाम सुनते ही हमें याद आते हैं सम्राट अशोक। कलिंग के युद्ध के बाद ही अशोक ने बौद्ध धर्म अपनाया, लेकिन सवाल ये कि अशोक ने कलिंग पर आक्रमण किया क्यों और अशोक के अलावा कलिंग का इतिहास क्या कहता है? इन सवालों का जवाब जानेंगे आज के एपिसोड में। नमस्ते, मैं हूं Nikhil और आप देख रहे हैं Tarikh. भारतीय ग्रंथों में कलिंग का सबसे पुराना जिक्र मिलता है पुराणों में। राजा बलि ने अपने राज्य को अपने पांच बेटों में बांट दिया था। अंग आज का भागलपुर और मुंगेर का इलाका, वंग आज के ढाका और चिटगांव का इलाका, पुंड्र उत्तरी बंगाल, शुष्म पश्चिमी बंगाल के बुर्दवान का इलाका और कलिंग यानी कि आज का ओडिशा और आंध्र का उत्तरी इलाका। कलिंग का जिक्र हमें महाभारत में मिलता है। दुर्योधन की पत्नी भानुमति कलिंग की ही राजकुमारी थी, जिससे पता चलता है कि कलिंग एक ताकतवर राज्य हुआ करता था। कलिंग का अगला जिक्र आता है सम्राट अशोक की कहानी में, जिससे मोटा माटी हम सभी वाकिफ हैं कि मौर्य सम्राट ने कलिंग पर आक्रमण किया, जिसमें इतना रक्तपात हुआ कि अशोक ने हिंसा छोड़कर बौद्ध धर्म को अपनाया। ऐसी गा गा के कहानी सुनाई जाती है, टेक्स्ट में हमारे सामने है और लगभग लगभग सब वाकिफ हैं। लेकिन एक बड़ा सवाल उठता है जिसका जिक्र हमने अभी अभी किया था कि आखिर सम्राट अशोक ने कलिंग पर हमला किया क्यों? ऐतिहासिक दस्तावेजों में अगर आप ढूंढेंगे तो इस सवाल का कोई स्पष्ट जवाब मिलता नहीं, लेकिन आधुनिक युग में आर्कियोलॉजिस्ट्स की अथाह मेहनत के बाद हमें मिले हैं इतिहास के वो अवशेष जो कलिंग की पूरी कहानी बताते हैं या एक रास्ता तो वहां तक तैयार करते हैं। साल 2013 की बात है, ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर से कुछ 15 किलोमीटर दूर बंगा नाम के गांव में खुदाई के दौरान आर्कियोलॉजिस्ट्स को एक कंकाल मिला जो कुछ 4000 साल पुराना था। साथ में तांबे और मिट्टी के बर्तन भी मिले। दिलचस्प बात यह कि ओडिशा में पाए गए बर्तनों का शिल्प थाईलैंड, बर्मा, श्रीलंका और इंडोनेशिया में मिले बर्तनों से काफी मैच करता है, मिलता जुलता है, जिससे पता चलता है कि ओडिशा अपने समय में ट्रेड का एक बड़ा सेंटर रहा होगा जब इतने दूर दूर की चीजें मिल रही हैं। कलिंग का कलिंग पटनम बंदरगाह समुद्री ट्रेड के लिए इस्तेमाल होने वाला एक महत्वपूर्ण पोर्ट था। कलिंग का ट्रेड में क्या रोल था इसका जिक्र कई ऐतिहासिक दस्तावेजों में हुआ भी है। वहां लंबी कोस्ट लाइन है। मसलन महाकवि कालिदास रघुवंश नाम के महाकाव्य में कलिंग का जिक्र करते हैं। कलिंग के राजा को कालिदास ने महोदधिपति कहकर रेफर किया है, यानी समंदर का राजा। इसके अलावा बौद्ध धर्म के ग्रंथ मंजूश्री मूल कल्प में बंगाल की खाड़ी को कलिंग सागर के नाम से भी बुलाया गया है, जिससे पता चलता है कि मैरीटाइम ट्रेड में कलिंग का हमेशा से काफी दबदबा हुआ करता था। शायद यही एक बड़ा कारण भी था कि सम्राट अशोक ने कलिंग पर आक्रमण किया हो। हार्पर कॉलिंस से छपी पैट्रिक ओलिवेल की किताब Ashoka portrait of a philosopher king के अनुसार अशोक ने अपने शिलालेखों में कलिंग का जिक्र किया है, लेकिन कभी ये नहीं बताया कि कलिंग क्या है, न ही कलिंग पर आक्रमण का कारण ही बताया। ओलिवेल लिखते हैं, अशोक के बाद लिखा गया एक टेक्स्ट कहता है कि जब कोई शख्स कलिंग की धरती में अपने पांव रखता है तो वो अपने पैरों से एक पाप कर रहा होता है। ओलिवेल के अनुसार संभवतः अपने राज्य का विस्तार करने के लिए अशोक ने कलिंग पर आक्रमण किया। मौर्यों की राजधानी पाटलिपुत्र से कलिंग की दूरी ज्यादा थी भी नहीं, यहाँ संसाधनों की भरमार थी। ओडिशा आज भी एक मिनरल रिच स्टेट है और इस रास्ते मौर्यों को समुद्री ट्रेड का एक महत्वपूर्ण पोर्ट मिल जाता। अर्थशास्त्र में कौटिल्य कलिंग की संपदा का बखान करते हुए लिखते हैं कि कलिंग में दुनिया के सर्वश्रेष्ठ हाथी मिलते थे जो युद्ध में बहुत काम आते थे। संभवतः इस संपदा को हासिल करने के लिए सम्राट अशोक ने 260 ईसा पूर्व यानी 260 बीसी में कलिंग पर आक्रमण किया। ओलिवेल के अनुसार यह हमला संभवतः अक्टूबर और नवंबर के महीने में हुआ। सम्राट अशोक के हमले के वक्त कलिंग की क्या स्थिति थी, इसका पता हमें शिशुपालगढ़ की खुदाई में मिले अवशेषों से कुछ कुछ पता चलता है। भुवनेश्वर के पास शिशुपाल में पिछले दो दशकों में आर्कियोलॉजिस्ट ने कई बार खुदाई की है, जिनसे पता चलता है कि ईसा से सात सदी पूर्व यह इलाका एक बसाहट हुआ करता था। इस बसाहट के चारों तरफ एक चार दीवारी हुआ करती थी और दो तरफ बड़े गेट्स हुआ करते थे। इसके अलावा एक किला भी होता था जिसके चारों तरफ एक खाई में पानी भरा रहता था। शिशुपालगढ़ से कुछ दूर धौली नाम की एक जगह है जहां एक चट्टान पर अशोक के शिलालेख बने हुए हैं। इन शिलालेखों के आधार पर पुरातत्वविदों का विश्वास है कि कलिंग की लड़ाई शिशुपालगढ़ के आसपास ही हुई थी। खुदाई के दौरान मिले अवशेषों से यह भी पता चलता है कि शिशुपालगढ़ कलिंग के कई शहरों में से एक था। ऐसे छोटे-छोटे शहरों का एक पूरा नेटवर्क कलिंग में था जो पानी के जरिए होने वाले ट्रेड से कमाई करते थे। इतना हम खुदाई से मिले अवशेषों से अब जानते हैं, लेकिन एक बड़ा रहस्य अब भी बरकरार है, वो ये कि अशोक के हमले के वक्त कलिंग का राजा कौन था। इस बात का जिक्र न शिलालेखों में मिलता है न ही ऐतिहासिक दस्तावेजों में। इतिहासकारों के अनुसार संभवतः सरदारों का एक समूह या एक संघ कलिंग पर शासन करता रहा होगा। इसी कारण किसी एक राजा का नाम मिलता नहीं है।
कलिंग के युद्ध के दौरान क्या हुआ? दिलचस्प बात यह है कि धौली के शिलालेखों में कलिंग की लड़ाई का जिक्र नहीं है। धौली के शिलालेखों में न्याय और कानून का जिक्र ज्यादा मिलता है, जबकि कलिंग की लड़ाई का उल्लेख हजारों किलोमीटर दूर कंधार के शिलालेख में किया गया है। इस शिलालेख में लिखा है, राजा देवनमपिया पियादासी ने राज्याभिषेक के आठ साल बाद कलिंग वासियों पर विजय प्राप्त की थी। युद्ध के लिए एक लाख पचास हजार पुरुषों को भेजा गया था। अपने पीरियड के लिए बहुत बड़ी संख्या। वहां मारे गए पुरुषों की संख्या एक लाख थी और इससे कई गुना ज्यादा लोग मारे गए थे, अन्य लोग मारे गए थे। कलिंग जीतने के बाद देवनमपिया ने लोगों को प्रेम और नैतिकता का पाठ पढ़ाने में खुद को समर्पित कर दिया। ये देवनमपिया का कलिंग देश जीतने का पश्चाताप है। कलिंग जीतने के बाद माना जाता है कि सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म अपना लिया। कलिंग का क्या हुआ? कलिंग को बांटा गया दो हिस्सों में, तोसाली और समपा। मौर्यों के पतन के बाद कलिंग का जिक्र आता है पहली से दूसरी शताब्दी के दौरान। ओडिशा में भुवनेश्वर के पास उदयगिरी की पहाड़ियों में मिले हाथी गुम्फा अभिलेख से पता चलता है कि कलिंग में मौर्य वंश के अंत के बाद राजा खारवेल ने शासन किया। खारवेल चेदी वंश के शासक थे। हाथी गुम्फा अभिलेख के अनुसार खारवेल से पहले चेदी वंश के शासकों का नाम था महामेघवाहन। इसलिए कुछ इतिहासकारों ने अनुमान लगाया कि शायद अशोक की लड़ाई राजा महामेघवाहन से हुई थी। हाथी गुम्फा के अभिलेख बताते हैं कि राजा खारवेल ने नंद और मौर्य राजाओं के हाथों मिली हार का बदला लिया था। मगध को जीतकर खारवेल ने एक जैन तीर्थंकर की मूर्ति को वापस कलिंग में स्थापित करवाया, जो नंद राजा कलिंग से पाटलिपुत्र ले गए थे। इसके बाद खारवेल ने राजगृह और चेन्नई के पास मसूलीपट्टनम को जीता और अपने राज्य का विस्तार किया। खारवेल के राज में कलिंग एक बार फिर ताकतवर राज्य के रूप में उभरा, लेकिन आगे चलकर यह फिर छोटे-छोटे खंडों में विभाजित हुआ। आगे चलकर गुप्त वंश ने कलिंग पर राज किया और बाद में कई छोटे राजा कलिंग के सिंहासन पर आसीन भी हुए, जो खुद को कलिंग अधिपति कहकर बुलाते थे। इन राजाओं के बारे में अभी बहुत सी चीज़ें पता लगनी बाकी हैं, जिनसे शायद कलिंग के इतिहास की और बेहतर तस्वीर सामने आ सके। बहरहाल आज का एपिसोड हम यहीं पे समाप्त करते हैं। इसे कमल ने लिखा और जीत ने आपके लिए रिकॉर्ड किया। आप देखते रहिए The Lallantop.